Hello class eleventh students, sets के miscellaneous exercise के थर्ड क्वेश्चन को हम लोग आज के वीडियो में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है let A B C be the set such that A union B equals to A union C और A intersection B equals to A intersection C so that B equals to C. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, हमें दिखाना है कि जो बी है वो सी के इक्वल होगा। तो अगर हमें बी और सी को आपस में इक्वल दिखाना है तो मैं यहाँ पे दो चीज़ें प्रूफ करूँगा। पहले प्रूफ करूँगा कि बी जो है वो सी का सबसेट है, फिर प्रूफ करूँगा कि सी जो है वो बी का सबसेट है। ठीक है, तो अगर बी सी का सबसेट हो गया, सी बी का सबसेट हो गया, फिर दोनों स्टेटमेंट को मिला के कहेंगे कि बी और सी आपस में इक्वल हैं, क्योंकि ये अगर इसका सबसेट है और ये खुद इसका सबसेट है तो यानी दोनों आपस में इक्वल रहे होंगे, तभी ना एक दूसरे के सबसेट बन रहे हैं। तो ये हम लोग प्रूफ करेंगे। और कैसे प्रूफ करते हैं कि बी सी का सबसेट है? हम लोग यहाँ का कोई एक मेंबर उठाते हैं और दिखा देते हैं कि ये वाला मेंबर इस सी के अंदर भी प्रेजेंट है। ठीक है, तो मैं मान ले रहा हूँ let let x belongs to B. मैंने मान लिया कि x जो है वो b के अंदर है। तो कैसे प्रूफ करूँ कि x जो है वो c के अंदर भी होगा? ध्यान से समझिएगा। अगर x b के अंदर है तो x A union B के अंदर भी होगा, क्योंकि A union B में A और B के सारे एलिमेंट आ जाते हैं। तो अगर x B के अंदर है तो x A union B के अंदर भी आ जाएगा, क्योंकि B में तो है ना, तो A union B में तो होगा ही। और ध्यान से देखिए क्वेश्चन में दिया है कि A union B A union C के इक्वल है। ठीक है, A union B जो है वो A union C के इक्वल है, ऐसा क्वेश्चन में दिया है। ठीक है, तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ x belongs to A union C। अब यहाँ पे दो चीज़ें हो सकती हैं, ये जो x है वो या तो A के अंदर प्रेजेंट हो या तो C के अंदर प्रेजेंट हो, है ना। तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ से either x belongs to A और x belongs to C। ठीक, देखिए इस A union B की जगह मैंने A union C लिख दिया क्योंकि A union B A union C के इक्वल है। तो अगर x A union C के अंदर है तो हो सकता है कि x A के अंदर हो या फिर C के अंदर हो। अगर x A के अंदर है, अगर x A के अंदर है तो मैं ये तो मैंने माना था कि x B के अंदर भी है, तो इन दोनों लाइन से मैं कह सकता हूँ क्या कि x belongs to A intersection B। अगर x A के अंदर है और x B के अंदर है तो x A intersection B के अंदर होगा, और A intersection B A intersection C के इक्वल है। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ कि x belongs to A intersection C। ठीक है, क्योंकि मैंने A intersection B की जगह A intersection C लिख दिया। और x अगर A intersection C के अंदर है, इसका मतलब x A और C दोनों के अंदर होगा, तभी ना। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ x belongs to C, और ये प्रूफ हो गया। देखिए मैंने x B के अंदर लिया था और x C के अंदर मिल गया। तो इस वाले केस में सबसेट तो होगा, इस वाले केस में मैं बोल पाऊंगा implies B subset of C, क्योंकि इस B के अंदर मैंने एक एलिमेंट लिया, वो एलिमेंट C के अंदर भी मिल गया, मतलब B के हर एक एलिमेंट C के अंदर प्रेजेंट है, इसका मतलब B subset है C का। लेकिन वो कौन से केस में, इस वाले केस में। और करके ये वाला भी तो केस बचा है, x अगर C के अंदर है तब तो ये तो डायरेक्टली प्रूव हो गया, है ना।
इस वाले केस को पकड़ें तो ये तो डायरेक्टली बोल रहा है कि बी सबसेट ऑफ सी। कैसे बोल रहा है, ध्यान से देखिएगा। एक्स बी के अंदर है, मैंने दिखा दिया यही एक्स सी के अंदर भी है, तो फिर बी सी का सबसेट होगा, ठीक। तो ये वाली लाइन मैंने प्रूफ कर दी। अब इसको प्रूफ करेंगे। इसको कैसे प्रूफ करेंगे, पहले मान लेंगे let let x belongs to C. मैंने मान लिया इस सी के अंदर एक एलिमेंट है और दिखाएंगे कि ये एलिमेंट बी के अंदर भी है। कैसे दिखाएंगे, देखिएगा। अगर एक्स सी के अंदर है तो एक्स फिर ए यूनियन सी के अंदर भी होगा, सही बात है। अगर एक्स सी के अंदर है तो एक्स ए यूनियन सी के अंदर भी होगा, क्योंकि यूनियन में ए और सी के दोनों एलिमेंट्स आ जाएंगे। और अगर एक्स ए यूनियन सी के अंदर है और मैं जान रहा हूँ A union C A union B के इक्वल है, तो मैं इस ए यूनियन सी के जगह ए यूनियन बी लिख दूंगा, तो ये जाएगा x belongs to A union B. और अगर अगर एक्स ए यूनियन बी के अंदर है तो हो सकता है एक्स ए के अंदर हो या फिर बी के अंदर हो, ठीक है। तो यहाँ से मैं लिखूंगा एक्स बिलोंग्स टू ए और एक्स बिलोंग्स टू बी, ठीक है। अब इन दोनों में से दोनों केस को हमें आगे ले जाना होगा। अगर एक्स ए के अंदर है तो ये तो मैंने माना ही था कि एक्स सी के अंदर है, ठीक है। तो मैं वापस लिखूंगा उसी बात को कि एक्स बिलोंग्स टू सी, इसका मतलब एक्स ए और सी दोनों के अंदर है। और अगर एक्स ए और सी दोनों के अंदर है तो मैं जान रहा हूँ A intersection C A intersection B के इक्वल है। तो यहाँ से हो जाएगा एक्स बिलोंग्स टू, इसके जगह मैं क्या लिख दूंगा, ए इंटरसेक्शन बी। तो इसके यहाँ से क्या जाएगा, एक्स अगर ए इंटरसेक्शन बी के अंदर है तो इसका मतलब एक्स बी के अंदर तो होगा ही होगा। और अगर एक्स बी के अंदर है इसका मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला जो एक्स सी के अंदर था वही वाला एक्स बी के अंदर भी है, इसका मतलब सी जो है वो बी का सबसेट है, सी जो है वो बी का क्या है, सबसेट है, ठीक। और अगर इस वाले लाइन को ट्रू माने तो ये तो डायरेक्टली कह रहा है कि सी जो है वो बी का सबसेट होगा। क्यों कह रहा है, क्योंकि एक्स अगर सी के अंदर है तो इस वाले लाइन से पता चल रहा है कि एक्स बी के अंदर भी तो है, तो इसका मतलब सी के हर एक एलिमेंट बी के अंदर है, मतलब सी जो है वो बी का सबसेट है। तो अगर मैं इसको इक्वेशन वन मान लूँ और इसको इक्वेशन टू मान लूँ तो क्या हो रहा है, बी सी का सबसेट है और सी बी का सबसेट है। तो ये तभी हो सकता है जब दोनों आपस में इक्वल हों, A equals to B, hence proved, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था, अगर आपको नहीं समझ में आया तो प्लीज़ इस वीडियो को तीन चार बार ज़रूर देखिएगा, ठीक है। इस तरह के प्रूफ करने आपको आने चाहिए अगर आपको मैथ में कुछ आगे रिसर्च करना है या फिर आपको आईआईटी जैसे एग्जामिनेशंस निकालने हैं तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको अच्छे से करने होंगे। तो इस वाले वीडियो को तीन चार बार देख लेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा हर एक चीज़, ठीक। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।